नमस्कार शाह जहापुर के ददरॉल ब्लॉक की ग्राम पंचैत गंधार के प्रधान पती से गाउं की समस्याओं पर विशेश चर्चा आईए सुनते हैं गाउं की जन समस्याओं पर चर्चा गाउं की तमाम जो समस्याओं होती है जो समस्या किसी भी छेतर की आरंब होती है वो गाउं से होती है गाउं जो हो है वो किरसी पर निर्भर करता है गाउं की जितनी भी समस्याओं होती है उन समस्याओं को आज तक किसी भी चैनल ने नहीं उठाया लेकिन हमारा चैनल ये मुहिम लगातार जारी है हमारे चैनल के मादम से और लगातार हम एक हर एक गाउं में जाते हैं और गाउं की समस्या को जान कर अपने चैनल के मादम से उसको दिखाते हैं और हमारा यही प्रयास रहता है कि हम उस गाउं की समस्या का निवारण करा सकें इसी कड़ी में आज हम ग्राम पंचायत गंधार में आ चुके हैं विकास खंड दद्रॉल हमारे साथ यहां पर प्रदान प्रतिविजी बैठे हैं हम उनसे जानेंगे कि क्या कुछ उनकी गाओं की समस्याएं हैं और क्या कुछ उनकी प्लानिंग है आने बाले पांस साल के लि अबारा पसु बहुत है इससे खेती करना जो है बहुत दुस्वार हो गया है लोग राद राद पर जगते हैं अपने खेतों पर उपर मचान बना रखा है तब भी फसल जो हो जाती है और दूसरी जिसे आवारा पश्यू जो है क्या गौशाला वगेरा का यहां पर कहीं आस कुछों की बज़े से किस तरीके की यहां के किसानों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है क्या बज़े रात रात पर जगते हैं हम लोग और फसले नश्ट हो जाती है हमारी खुद शेविगा फसल जो है वो पैरों से खराब कर देते हैं अब कुछ खा लेते हैं दूसर हमें बिकास के लिए जो पैसा आता उसका दूर्पीयों किया जाता है लगातार इस पर आपका क्या कहना है अब हमें नया माबला है जानकारी नहीं पूरी कैसा क्या होता है कि आपके को तन्तरता के बाद अगर देखा जाए तो कौन सी कौन सी इस वार की यह पंचवर्शी पंधरमी पंचवर्शी में मतलब 15 वार लगातार यहां पर प्रतिनीदी वने होंगे क्या विकास रहा इस गाउं का क्या परसंटेज है विकास की इसे प्रमार सामने यह गाउं चलके देख लिया जाए इसे कितने बैसे बैक्ती है जिने अभी तक आवास होजना का लाब न इसे प्रति जिनको सोचाले नहीं मिला है वह यह इसे लमसम 50 परसेंट 50 परसेंट प्रति सोचाले और आवास से बंचित हैं इस गाउं के और इसी तमाम जो सुबिदाएं भारत सरकार या उत्तर प्रदेश सरकार से आती हैं ग्रामीडों के लिए उन तमाम योजनाओं में तमाम उनकी जो सुबिदाएं हैं उन सुबिदाओं को किस तरीके से इस ग्राम पंचायद के लोग लाब उठा रहे हैं को इसी टाइप से हमारे यहां पंचायद घर बना जरजर है कि सितिम है लिंट रूसका लपक गया कई हमने प्रात्ना पर सीडियो डियम उसब को दिये लिंटर लपक गया नीचे के लिए उपर पानी बरा रहता है जो सुकत समचाले बना उसका प्लाश्टर टाल फाल सब टूटे टाटे हैं तो सब कुछ टूटा हुआ कि यह सीडियो की डियम्स की तमाम लोगों से आप शिकाज कर चूक हैं दूसरा क्या एक संदेश रहेगा क्या एक मैसेज रहेगा आम लोगों के लिए और प्रदानों के लिए जिसस तरीके साथ पहली बार प्रदान बने है आपका भी सपना लेकिन जब तक यह पाय रहेंगे विकास हो गया गाय जो है वो अगर सरकार के प्रशन उठता है तो सरकार के ती कहती हैं इनकी विवस्ता की गई है क्या है सरकार एक सेर पकड़वा सकती है तो गया क्या बड़ी चीज है यह आवारा परश्यों के लिए के आप आपका एक परसनल सुझाव मान सकते हैं कि जब सरकार सेर पकड़वा सकती है तो आवारा परश्यों क्यों नहीं बिल्कुल ठीक है क्या एक संदेश रहेगा चैनल के मादल से यह है कि हमारी गाय पकड़ जाए बढ़िया सुबदा मिले बहुत बहुत धन्यवाद यहां पर ग्राम पंचायत गंदार से कुछ लोग मौजूद हैं हम जानेंगे क्या कुछ उनके गाउं की नमस्कार हमारे यहां द्वस्त वो उसकी वो है और उसकी जाच दस्यों बाल डाल यह कोई की सुनवाई नहीं हो रही है जिस तरीके से आप बता रहें कि आपके जो पंचायत घर है वो मतलब बिल्कुल छहतिग्रस हो चुका है कितना पुराना यह होगा लगा पिछली नई पंच बर होगी कितने दिन का है एक बरस में ही जर जर रवस्ता में हो गया क्या कुछ मैटेरियल लगा होगा आपके हमारी जाबत उसमें तो कुछ लगे नहीं है घरिया संबरी की सामगरी लगी हुए रेता टाइप उसका बजट कैसे पास कर दिया यह तो सिग्रेटरियों पूर पर लगे कहीं किसी में नहीं लगें किस तरीके का है निर्मार्ण वो किस तरीके का भवन है इस समय तो उसमें जो है खड़े होने भी नहीं जो है गिर जाएगा और क्या ऐसी समस्या हैं गाउंगी पंचाइद बवन के लावा मेरी जुम्हें रास्ता है हमारे घर के जाने के लिए पांस साल से प्रदान से का अभी उसमें गड़ा गाड़ी नहीं निकल पाएगी आप जाना चाहूं तो निकल नहीं सकते मुझूदा प्रदान से क्या उम्मेद हैं मुझूदा प्रदान के हाथ में अभी कुछ आया नहीं है जब आएगा तो उम्मेद है बनाएंगे वो क्या कहना चाहेंगा मैं कहना मेरी यहां भूमाफिया सरब जीत रहता है 156 जमीन का अबेद कपजा कर रखा है उसमें बहुत कि अबेद जमीनने की की तो जिस तरीके से यहां कि ग्रामीनों का कहना है इन तमाम सवंस्याओं का इनका निवारण किया जा सके हम श्राशन और प्रशासन से यही गुजारिस करेंगे कि इस गाउं की समस्या पर जो भी गुंजायसन मदद की जा सके वो मदद की जाए देखते रहे हैं आप हमारा चैनल नमस्कार, जै हिंच, भारत